दोस्तों, एक महिला पशुपालक का फ़ोन आया कि सर मेरी भैंस ब्याई को 18 दिन हो गए, अभी तक जेर नहीं गिराई, डॉक्टर को भी दिखा ली, महंगी से महंगी दवाइयाँ भी दे ली, कई देसी नुस्खे भी आजमा कर देख लिए, लेकिन कोई रिजल्ट नहीं आया, कोई फ़ायदा नहीं हुआ। तो दोस्तों, समस्या बहुत ही जटिल है, लेकिन चिंता नहीं करें, Shishpal Malik है तो don't worry, इस समस्या का भी इलाज हमारे पास है, बल्कि ये इलाज हमने कर भी दिया है और मात्र एक घंटे में उसकी भैंस ने जेर भी गिरा दी और उसकी सेहत भी सही है, सब कुछ सही है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में ये देसी नुस्खा भी आपको बताएंगे, जो आपके घर पे आपकी रसोई में जो सामान है उसी से ये बन जाता है और मात्र दो मिनट में बन जाता है। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Shishpal Malik और आप देख रहे हैं आप सबका पसंदीदा YouTube channel today Farming Zone। तो स्वागत है दोस्तों आप सभी का। और दोस्तों, डेयरी फार्मिंग या पशुपालन की रोजाना की ताज़ा जानकारी भरी वीडियो देखते रहने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बाजू में जो घंटी का बटन वो भी दबाकर ऑल पर सेट कर ले।
ਨਮਸਕਾਰ, ਰਾਮ ਰਾਮ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਦਾ ਚੈਨਲ ਕੋ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੀਏ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਾਂ ਹੌਸਲਾ ਅਫਜ਼ਾਈ ਕਰੀਏ। ਸਰਸਵਤੀ ਡੇਅਰੀ ਫਾਰਮ ਤੋਂ ਪਵਿੱਤਰ ਤੇ ਲੰਬੜਦਾਰ ਅਸੀਂ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ।
ਨਮਸਕਾਰ ਜੀ, ਰਾਮ।
तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने वीडियो की शुरुआत में बताया कि आपके गाय भैंस की अगर जेर नहीं उसने गिराई है तो मात्र एक घंटे में ये देसी नुस्खा देते ही वो जेर गिरा देगी। तो वो देसी नुस्खा क्या है, बहुत ही चमत्कारी देसी नुस्खा है दोस्तों, जो आपके घर की रसोई में सामान मौजूद है उसी से बन जाता है, बाहर से आपने एक दाना नहीं लेकर आना है। तो दोस्तों, क्या है ये देसी नुस्खा, इसके लिए दोस्तों आपने दो किलो जौ लेने हैं। जौ अगर किसी भाई को नहीं पता है तो सामने स्क्रीन पर आप जौ की फ़ोटो देख सकते हैं। तो ये दो किलो जौ आपने लेने हैं और ये आपने अपनी जो गाय भैंस जेर नहीं गिरा रही उसको खिला देने हैं। इसके बाद दोस्तों आपने उसको हल्का गुनगुना सा पानी पिला देना है और उसके आधा घंटे बाद दोस्तों आपने एक किलो चीनी अपनी उसी गाय भैंस को खिला देनी है। उसके बाद फिर से उसको गुनगुना, हल्का गुनगुना पानी पिला देना है। तो दोस्तों ये करने के एक डेढ़ घंटे बाद ही आपकी गाय भैंस चाहे कितने दिन से, जैसा कि मैंने वीडियो की शुरुआत में बताया, उसने 18 दिनों से जेर नहीं गिराई थी, तो चाहे 18 दिन हो गए हो, चाहे 20 दिन हो गए हो, चाहे हफ्ता हुआ हो, चाहे 10 दिन हुआ हो ब्याह को और उसने जेर नहीं गिराई है, तो ये फार्मूला, ये देसी नुस्खा कह लीजिए या घरेलू चीज़ें कह लीजिए, ये खिलाते ही मात्र एक से डेढ़ घंटे के बीच में आपकी गाय भैंस तुरंत जेर गिरा देगी। तो दोस्तों अगली वीडियो में आप पशुओं की कौन सी समस्या पर, कौन सी बीमारी पर वीडियो चाहते हैं उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें। जिस भी पशुओं की समस्या पर या बीमारी पर ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आएंगे उसी पर अगली वीडियो बना दूंगा, तो ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें। तो दोस्तों जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए, बाजू में जो घंटी का बटन है उसको भी दबाकर ऑल पर सेट करते जाइए। तो दोस्तों उम्मीद है वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, लाइक से भी ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दूसरे पशुपालक भाइयों के साथ, ताकि वो भी वीडियो से जानकारी लेकर अपने पशुपालन में फ़ायदा उठा सके। और जो पशुपालन की छोटी मोटी समस्याएं हैं, छोटी मोटी बीमारियां हैं, उनका खुद ही घर पर इलाज कर सके और डॉक्टर और महंगी दवाइयों के खर्च से खुद को बचा सके। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। जल्दी मिलते हैं एक और नई वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।